अब आते हैं मुझों 3rd person plural subject पर थर्ड प्रेशन प्लूरेल सब्जेक्ट है और 2 या। त्उ या मर्दन तू नेम्स या बोलने वाला होता है जो वह होता है हमारा सेकंड परसंग जैसे कि अपने सब्सक्राइब की जाती है वह हो जाता है हमारा थर्ड परसन ओके आपके इतनी concept clear होगा है राइट चलते हैं हम लोग practice पे so जब हम लोग English बोलना start करते हैं तो सबसे जादा हम लोग sentences कीस चीज़ करते हैं तो present indefinite tense का use करते हैं तो चलिए उसी का practice करते हैं सबसे पहले आपके मांड में question रहेगा मैं यहां पर आपको present indefinite tense का overview देने वाले हूं आपको इसका deep knowledge नहीं देने वाले हूं होता है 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 अब डिनोट होता है मतलब present का present habit facts universal truth इन सब चीजों को कॉन प्रक्टा है तो present indefinite tense हिंदी वाके क्यों अंत में ता है ती हो यह लगा हुआ होता है तो क्या हो जाएगा हमारा present indefinite tense हो जाएगा tense मतलब वो होता है जो काम के time के साथ action को denote करते हैं वो क्या हो जाता है हमारा tense हो जाता है ठीक है तो time के साथ answer denote करने वाले sentences को किस category के अंदर रखते हैं तो tense वाली category के अंदर रखते हैं okay so present indefinite tense भी वर्प को denote करेगा हो भी time के साथ तो present मैं बोल दियूँ को इसमें यह क्या denote करेगा present time को denote करेगा और इसके अंत में ता है ती ही ती हो यह लगा हुआ रहेगा सो आते हैं इसके structure पर सबसे पहले बात मैं आपको एक fact बता देना चाहती हूं कि वर्प जो होता है वो जन्म से ही plural होता है इसमें हम लोग s या es लगाके इसको singular बनाते हैं और जो हमारा noun होता है वो जन्म से ही singular होता है इसमें s या es लगाके इसको plural बनाते हैं फर एक्जामपल अगर मैं वर्प का example दूँ प्ले प्ले जो हमारा वर्प है यह वीवन है और यह क्या है हमारा plural है इसमें मगर अगर इसमें अगर मैं s जो दू प्लेस बना दू तो यह क्या बन जाएगा singular बन जाएगा और यह singular subject के साथ use होने लएगा अब आते हम लोग next example पर noun वाले एक्जामपल पर आते हैं अगर मैं बोलू पैं तो पैं जो है यहां पर singular है अगर मैं बोल दूँ उसको उसमें अगर मैं as जोड़ दू अगर उसमें मैं as जोड़ दू तो क् प्लूरल उके इतना आपको समझ आया चलते हैं प्रेजं़ इनाफ्री टेंज के structure पे प्रेजं़ इनाफ्री टेंज का structure होता है subject प्लस V1 V5 प्लस object इसका negative structure होता है subject प्लस दूडल प्लस नॉट प्लस वीवन प्लस object सबसे पहले बात मैं एक और बात आपको बताना चाहते कि sentence में जो first verb होता है वो tense के according होता है अब बाकि जितने भी भर्व लगते हैं वो सब की सब क्या होते हैं वीवन होते हैं अगर दो भर्व आपको एक सांस राना है ठीक है तो वो उसके बीच में क्या लगेगा तू लगेगा आगे आगे वाले इजामपल में हम समझेंगे ओकी वाले जाएगा शोगसकिंग डूडल करने कि क्या होता है या फोर्व होता है है इसका सब्जिट इस वीवन प्लस आप्जेट प्लस question mark, interrogative negative का structure क्या हो जाएगा, do this plus subject plus not plus v1 plus object plus question mark, अब आते हैं हम लोग wh पे, wh बैसे question होते हैं, जिनका answer yes या no, yes या no में नहीं होता है, जिसका answer आपको elaborate करना होता है, इसका structure हो जाएगा, wh plus do this plus subject plus v1 plus object plus question mark, और wh negative का structure क्या हो जाएगा, wh word plus do this plus subject plus not plus v1 plus object plus question mark, ओके, so interrogative के structure में मैंने किया क्या, मैंने जो helping work थी ना, जो exhilarative work थी, उसको मैंने बाहर निकाल दिया, और last में एक question mark जोड दिया, ओके, और interrogative negative में मैंने क्या किया, interrogative वाले structure में ही, मैंने subject के बाद not जोड दिया, तो क्या होजाएगा हमारा interrogative negative, अगर आपको बनाना हो, wh, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको interrogative का structure थाना, उसमें आगे आपको wh word जोड देना है, तो क्या होजाएगा हमारा, डब्ल्लिष negative, अगर आपको डब्लोष negative बनाना है, तो डब्लोष वाला जो sentence थाना, नहीं, डब्लोष वाला नहीं, जो interrogative negative वाला जो sentence थाना, उसके आगे आपको डब्लोष लगा दे, तो क्या बनाएगा डब्लोष negative, ठीक है, चलिए, आते हैं example पे, मैं पढ़ती हूँ, इसका translation क्या हो जाएगा? I की English हो जाएगी, मैं पढ़ना करीब, I read, आपको बस इतना नहीं करना है कि I read, आपको इसको छेओ sentence पे बनाना है translation, जैसे कि मैं पढ़ती हूँ, मैं नहीं पढ़ती हूँ, क्या मैं पढ़ती हूँ, क्या मैं नहीं पढ़ती हूँ, मैं क्यों पढ़ती हूँ, मैं क्यों नहीं पढ़ती हूँ? इस छेओ sentence का आपको translation में नाना, जैसे कि I read, I do not read, do I read, do not I read, why do I read, why don't I read?